अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर welcome कहती हूँ। हम जो पोएम डिस्कस कर रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर, उसका नाम है i think of you, कि जब भी मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ, जिसको लिखने वाला है Nazim Hikmat Yar। हम लोगों ने राइटर के बारे में हमारे फर्स्ट लेक्चर में एंड सेकंड लेक्चर में पढ़ लिया है, यानी कि the miniature women में हमने डिटेल से पढ़ा था राइटर के बारे में। एंड then next lecture हमारा था आई लव you, उसके अंदर भी हमने राइटर को थोड़ा बहुत माइन्यूटली डिस्कस किया। तो अगर आपने वो दोनों लेक्चर सुन लिए हैं तो आपको राइटर के बारे में पता होगा कि राइटर कौन है, कहाँ से बिलोंग करते हैं। और अगर नहीं सुने तो सुन ले, क्योंकि मैं इस लेक्चर के अंदर राइटर के बारे में डिटेल डिस्कशन नहीं करने वाली। इसमें मेरा फोकस सिर्फ और सिर्फ पोएम के ऊपर होगा, i think of you. तो कहते हैं I think of you and I feel the scent of my mother, my mother the most beautiful of all. यहाँ पे बात की जा रही है मदर मीन्स इसका लैंड, इसका मदर लैंड, जहाँ ये रहा है, जहाँ इसकी बर्थ हुई थी राइटर की। और राइटर की बर्थ कहाँ पे हुई थी? तुर्की में, ठीक है। तो कहते हैं मैं जब भी तुर्की के बारे में सोचता हूँ, मतलब i think of you, जब भी मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ, I feel the scent of my mother, मतलब तुमसे मेरी माँ की खुशबू आती है। तो राइटर इस, इस पोएम के अंदर पेट्रियोटिक अपेयर हो रहा है। कहता है my mother the most beautiful of all, जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत है, यानी कि तुर्की की तारीफ की जा रही है कि तुर्की हर एक चीज़ों से सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। You are on the carousel of the festival inside me. Carousel basically आपने देखा होगा कि जब भी आप फेस्टिवल्स पे जाते हो वहाँ पे एक मैरी गो राउंड का झूला होता है, ठीक है, जो गोल गोल घूमता है, उस चीज़ की बात की जा रही है यहाँ पे। कहते हैं you are on the carousel of the festival inside me, कि मेरे अंदर आप मैरी गो राउंड की तरह घूम रहे हो। किसको कह रहा है? अपनी कंट्री को कह रहा है कि आप मेरे अंदर जो है ना खुशियाँ पैदा करते हो, मेरे अंदर कहते हैं ना खुशी की लहर दौड़ना, ये कैरोसल जो है उसके सेंस में यूज़ किया गया कि मेरे अंदर जब भी मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ खुशी की लहर घूम पड़ती है। You hover around your skirt and your hair flying. यहाँ पे जो होवर, स्कर्ट और हेयर, ये सारे वर्ड बेसिकली तुर्की की कंट्री के लिए, उसकी सिटीज़ के लिए, उसके कैपिटल के लिए यूज़ किए गए हैं कि सब के सब मेरे अंदर खुशियाँ पैदा करते हैं। Mere seconds between finding your beautiful face and losing it. कहते क्या है कि तुम्हारा ब्यूटीफुल फेस जब भी देखता हूँ उसमें कुछ लम्हा लगता है, लेकिन उस लम्हे को गायब हो जाने में, तुम्हारा खूबसूरत चेहरा मेरे आंखों से दूर हो जाने में भी एक वक्त ही लगता है, मतलब मेयर सेकंड्स, कुछ ही वक्त लगता है। मतलब कुछ ही वक्त में तुम्हारा चेहरा मेरे आंखों के सामने आ जाता है और कुछ ही वक्त में मैं उसको खो बैठता हूँ। यानी कि अपनी कंट्री को ये खो बैठा हुआ है, एग्जाइल में है और अब ये अपनी कंट्री में नहीं रहता, रशिया में रह रहा है। तो उसके बाद क्या है जी, ये सोच रहा है अपनी कंट्री के बारे में, अपनी प्लेस के बारे में, तुर्की के बारे में। इसके बाद देखें व्हाट इज़ द रीज़न, कहते हैं क्यों मैं तुम्हें खो बैठता हूँ। Why do I remember you like a wound on my heart, मैं क्यों तुम्हें याद करता हूँ जैसे मेरे दिल के ऊपर एक ज़ख्म हो, एक ज़ख्म की तरह मैं तुम्हें याद करता हूँ, क्यों?
और जब भी मैं तुम्हें याद करता हूँ महसूस होता है कि मेरे दिल में बहुत गहरा ज़ख्म है। What is the reason that I hear your voice when you are so far? कहते क्यों मैं तुम्हारी आवाज़ सुनता हूँ जब कि तुम मुझसे बहुत दूर हो, मेरे करीब भी नहीं हो। And I can not help getting up with excitement. और जब भी मैं तुम्हारे बारे में सुनता हूँ, तुम्हारा नाम सुनता हूँ, तो मैं अपने अंदर जो एक्साइटमेंट की लहर होती है उसको नहीं रोक पाता। क्यों? आई नील डाउन, कहते मैं घुटने झुका लेता हूँ, and look at your hands, और तुम्हारे हाथों की तरफ देखता हूँ। I want to touch your hands, मैं तुम्हें छूना चाहता हूँ। यहाँ पे हैंड्स अगेन जो कंट्री का लैंड है, कंट्री है, उसको सिंबलाइज कर रहा है। बट आई कैन नॉट, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाता। मैं तुम्हें छूना चाहता हूँ, तुम्हें महसूस करना चाहता हूँ, अपनी लैंड को कह रहा है, लेकिन कहता है मैं ऐसा नहीं कर सकता। You are behind a glass, तुम एक शीशे के मुताबिक दूर हो, मतलब तुम मुझसे दूर हो। Sweetheart, I am bewildered specter spectator of the drama, मैं तो स्पेक्टेटर हूँ इस ड्रामा का, मैं तो देखने वाला हूँ। That I am playing in my twilight. Twilight basically यहाँ पे सेमी डार्कनेस को कहा जा रहा है, यानी कि ऐसा टाइम जो कि डिक्लाइन का टाइम हो, या फिर ऐसा टाइम जिसके अंदर अंधेरा छा रहा हो, यानी कि जो मगरिब का वक्त होता है वो वाला। तो यहाँ पे ट्वेलाइट यूज़ किया गया है, वो डाउनफॉल पेसिमिस्टिक सेंस में यूज़ किया गया कि अब जो है I am playing in my twilight, कि मैं अपनी मुसीबतों से खेल रहा हूँ, अपनी मुसीबतों से लड़ रहा हूँ, मैं अपनी जंग लड़ रहा हूँ, और उस जंग को लड़ते हुए मैं तुम्हें याद करता हूँ। किसको याद कर रहा है? अपनी कंट्री को याद कर रहा है। और ऑन द अदर हैंड हम इसका अगर दूसरा एनालिसिस करें तो उस एनालिसिस में हमें नज़र आएगा कि अपनी बेसिकली फैमिली को रिकॉल कर रहा है, अपने लैंड को, अपने होम को रिकॉल कर रहा है, मिस कर रहा है, इस्तांबुल को स्पेशली ये मिस कर रहा है इस पोएम के अंदर। तो I hope कि आपको इस पोएम का ये सिंपल सी इजी सी पोएम थी, एनालिसिस क्लियर हो चुका होगा जिसके अंदर राइटर जो है ही इज़ मिसिंग तुर्की, अपने लैंड को मिस कर रहा है। सिंपली यही बताया गया है i think of you के अंदर कि जब भी मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो मेरे ज़ख्म ताज़ा हो जाते हैं, मैं तुम्हें छूना चाहता हूँ, तुम्हें मिलना चाहता हूँ, तुम्हें पकड़ना चाहता हूँ, लेकिन तुम्हें पकड़ नहीं पाता। मैं तो अपनी एक जंग में हूँ, अपने एक मुश्किल वक्त से गुजर रहा हूँ, और वो मुश्किल वक्त क्या है कि मुझे तुमसे दूर कर दिया गया, मैं तुमसे दूर हो चुका हूँ, और वो दूर किससे हुआ है? अपनी कंट्री से। तो thank you so much for watching this video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक दुआओं में खास याद रखिएगा। बेसिकली जो नाज़िम हिकमत साहब हैं इनकी थ्री पोएम्स थी, हम लोगों ने कवर कर ली है। Number one the miniature woman, number two I love you, and three थी last one I think of you. तो आप इन पोएम के जो लिंक्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनके ऊपर क्लिक करके आप इनके लेक्चर्स को अप्रोच कर सकते हैं। Thank you for so much for watching this video. हमारी वीडियो को आप शेयर भी करिएगा, आपका सिंगल शेयर हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है। वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, वीडियो को लाइक भी करिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।